नमस्कार, अली पोस्ट के टॉक शो में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं नियति, जिसको संचालित ईटू बेकरी कर रही है। आप सभी को मैं बता दूं, जो आज के हमारे स्पेशल गेस्ट हैं वो आर्टिस्ट नेहा मन्हास हैं। पहले तो मैं स्वागत करती हूं इनका आज के टॉक शो में।
Thank you so much ma'am, आपने मुझे इनवाइट किया अली पोस्ट के शो में। Thank you so much.
ज़्यादा समय ना लेते हुए हम इन्हीं से जानते हैं, क्योंकि इंस्टाग्राम पे इनको जो है नेहा की जगह स्नो वाइट से ज़्यादा जानते हैं, तो इसके पीछे क्या रहस्य है snow white?
Actually in 2018 मैंने मॉडलिंग की थी, तो वहाँ पे नाम डलता है सबका, इन रैम शो नाम डलता है। तो वहाँ पे हमारे जो गेस्ट थे प्रीत हरपाल सर थे, तो उन्होंने <laughs> मतलब लुक वाइज स्नो वाइट नाम डाल दिया, तो दैट्स इट, तब से मैंने नाम ही स्नो वाइट रख दिया है। तो
Snow white, snow white modelling की बात की जाए तो अभी तक आपने कहाँ कहाँ पे मॉडलिंग की है?
जी। First time in Chandigarh, then Jammu.
क्या ये आपका बचपन से ही था, बाय पैशन था या फिर बाय प्रोफेशन?
एक्चुअली जब हम देखते हैं मतलब कि मैक्सिमम मॉडलिंग में आजकल बड़ी ज़्यादा अच्छी मतलब फील्ड, मतलब सब कुछ अच्छा ही चल रहा है, तो मैंने कहा चलो हम भी ट्राई कर लेते हैं, मतलब ऐसे ही शौक के लिए, लाइक जैसे होता है ना कि बंदे का पैशन वगैरह होता है, ऐसा कुछ नहीं था, मतलब शौक के लिए की मैंने।
तो क्या बचपन से आप एक्टिंग वगैरह फील्ड में थे या
That's it. हाँ, एक्टिंग का बचपन से है क्रेज़, बहुत गंदा वाला वो भी।
आप जम्मू के होकर आप बाहर जाकर सेटल हो रहे हैं, तो आपको सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसकी रही?
जी। मम्मा।
मदर की सपोर्ट रही।
बिल्कुल, उनके बिना कुछ भी नहीं।
तो बिल्कुल, अपने माँ बाप के बिना कुछ भी नहीं होता है।
जी।
जब तक अपने माँ बाप साथ ना हो तो आगे कोई भी अपने विजन को नहीं पकड़ सकता। स्नो वाइट, जम्मू के होने के बाद कई ऐसे अपने गेस्ट रिलेटिव्स होते हैं जो आपको मतलब सफ़र करता है, बोलते हैं कि नहीं ये फील्ड अच्छी नहीं है, क्योंकि जब फीमेल जो है, आजकल जो फीमेल है वो भी ये सोचता है कि मॉडलिंग की फील्ड में जब जाना है तो ये हम पता नहीं अपने आप को सेफ समझ सकते हैं या नहीं, और आप इसमें काम कर रहे हो तो आपका क्या कहना है, ये फील्ड अच्छी है या बुरी?
देखो, हम कुछ परमानेंट नहीं कह सकते, ये फील्ड अच्छी भी है बुरी भी है, वो आप पे डिपेंड करता है आप उसको किस वे में ले रहे हो। और जहाँ तक रोक टोक की बात, रिलेटिव्स बहुत आए, कहते हैं ये कौन सी फील्ड है, हम राजपूत, मतलब होता है ना थोड़ा कास्टिज्म, राजपूत की लड़की ये नहीं करती है वो नहीं करती है, ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन मम्मा उनकी वजह से हूँ जो भी हूँ आज, और थैंक यू सो मच. तो
तो आपने अभी कुछ सॉन्ग्स में आपने बहुत सारे आपके सॉन्ग निकले हैं, कवर सॉन्ग भी निकले हैं, तो क्या आपने डुग्गर देश की बेटी होने के नाते क्या आपने कोई डोगरी में सॉन्ग निकाला है?
जी जी। हम्म। एक्चुअली अभी तो नहीं हो पाया, पर इन फ्यूचर आई ट्राई कि निकाल पाऊँ।
तो उसके सिवाय
हाँ, अभी रिसेंटली ही मैंने फर्स्ट टाइम हिमाचली सॉन्ग किया है, तो एक्सपीरियंस भी अच्छा था। तो देखते हैं हम लोग सपोर्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, पर होप सो अच्छा लगे सबको।
तो हमारे व्यूअर्स से मैं भी यही कहूँगी कि इनको
प्लीज़ सपोर्ट कर देना।
इनको सपोर्ट करें, इनके सॉन्ग को ज़रूर लाइक शेयर करें। क्या ये जो सॉन्ग है ये टेलीकास्ट हो चुका है या अभी होना है?
जी। नहीं नहीं within two three days telecast हो जाएगा। तो मुझे sno white neha Instagram पे फॉलो कर देना, मैं वहाँ भी शेयर कर दूँगी, लिंक डाल दूँगी। तो
आपने स्नो वाइट बहुत सारे गाने किए हैं, कवर सॉन्ग भी किए और बाकी भी, बट सबसे पहला गाना कौन सा था जब आपने इस फील्ड में पैर रखे थे?
जी बिल्कुल।
तो
Actually my first song one side love, वो मेरा इतना फेवरेट सॉन्ग है, कसम से अब भी सुनती हूँ ना, मतलब कुछ होते हैं ना सॉन्ग बंदे को मतलब फीलिंग्स वगैरह डेवलप होती है, तो उस वो सॉन्ग सुन के ना कसम से
फीलिंग्स आ जाती हैं।
बहुत बहुत ज़्यादा इतना मतलब कि हार्ट टचिंग है ना सॉन्ग।
क्या आप आपको उसके कुछ लिरिक्स याद हैं?
याद तो है मतलब।
थोड़े से लिरिक्स हमारे दर्शकों को सुना दीजिए ताकि जब वो भी सर्च करें तो उनको भी लगे कि उनकी फीलिंग्स भी डेवलप हो रही हैं अच्छी तरह से।
ओके फाइन। सोनिए प्यार मैं तैनू अज भी करदा हाँ, पर कहन तू तैनू हीरे हुन भी डरदा हाँ, डर जिहा लगदा है मैनू किसी और दी हो जावे ना तू, तेरे बिना मेरा हीरे दस की बनूगा।
अगर दर्शकों ने ये सॉन्ग सुनना होगा तो ये कौन से चैनल पे अवेलेबल है?
फ्लोलेस बीट प्रोडक्शन है, यूट्यूब पे आप सर्च कर लेना। One side beat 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 हाँ हाँ, और सॉन्ग का नाम है one side love.
Flawless speed production, beat production, flawless beat production पर जाकर आप इस सॉन्ग को सुन सकते हैं। One sided love, ठीक है। तो सबसे बेस्ट सॉन्ग कौन सा है आपका?
मैं तो बोल रही हूँ मैंने बहुत ज़्यादा किया, लेकिन सबसे बेस्ट मुझे यही लगा, बेशक फर्स्ट सॉन्ग था पर आज तक मुझे ये सॉन्ग याद रहता है, मतलब इतना अच्छा, मतलब इतना फेवरेट बन चुका है मतलब।
अपकमिंग प्रोजेक्ट्स में आप काम करने वाले हैं तो कौन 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 से अपकमिंग प्रोजेक्ट्स अभी आपके पास?
जी जी, एक्चुअली वेब सीरीज़ भी है, मूवीज़ का भी आ रहा है, तो आगे जब भी कुछ भी न्यू आता है तो मैं आपके साथ पर्सनली भी शेयर करूँगी ऐसे। ओके तो
तो देखो, आप लोगों से यही मेरा ही एक रिक्वेस्ट भी समझ लो या एक गुजारिश मैं बोलूँगी कि हाँ, जम्मू का यूथ है और टैलेंटेड भी है और बाहर निकल के उभर के आ भी रहा है, तो आप भी इनको ज़रूर सपोर्ट करें। तो, तो बात की जाए, आपने बताया जिस प्रकार से आपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, आपको मिल रहे हैं, तो सीरियल्स में भी कभी रोल लिया है या अभी लेंगे?
जी जी। एक्चुअली ऑफ़र तो आए हैं, ऑफ़र आए हैं, पर इन घर वालों की थोड़ी प्रॉब्लम थी, फैमिली इशू था, तो that's why I am not come.
अच्छा,
तो फुल ट्राई फुल है।
तो ये तो आपका एक बाय पैशन था कि आपको एक्टिंग करनी है, तो इसके साथ साथ आप और क्या करते हैं?
Actually I am medical student, मैंने जी एन एम कंप्लीट किया जस्ट, तो अब पोस्ट पी एस सी करनी है आगे।
तो क्या एज थी जब आपने मॉडलिंग की फील्ड में अपना पाँव पसारे थे?
विद एटीन, एटीन नाइनटीन।
18 की उम्र में, ठीक है।
हम्म,
तो स्नो वाइट मैं कह- पूछना चाहूँगी कि आज आप भी एक फ़ीमेल हैं और जो बाकी फीमेल्स हैं उन्होंने भी कोविड के टाइम में जो अपना टैलेंट था वो निकल कर बाहर अ, उभारा भी है, कई लोगों ने प्लेटफॉर्म पे काम भी किया होगा, बट जो अभी अंदर बैठे हैं उनको क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल। हम्म, जी जी।
गाइस किस चीज़ का वेट कर रहे हो? बाहर निकलो।
प्लेटफॉर्म जम्मू में है बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल, पहले नहीं था पर अब आगे आगे डेवलपमेंट भी बहुत हो रही है और फिल्म सिटी भी बन रही है जम्मू में।
बिल्कुल।
बिल हम्म, तो निकलो, निकलना चाहिए, घर बैठ के कुछ नहीं मिलेगा। तो प्लीज़
मोटिवेशन आप क्या देना चाहेंगे उनको?
मोटिवेशन क्या है, देखो ना, अगर छुप के घर पे बैठोगे कोई तो आएगा नहीं आपको स्पेशली बुलाने, ठीक है? तो आप जाओ, खुद निकलो, बाहर जाओगे, दुनिया देखोगे, तभी आपको थोड़ा पता चलेगा। घर बैठ के कुछ नहीं मिलेगा आप सबको।
तो आप लोग जैसे आपको आपकी फैमिली का प्यार मिला तो क्या सारी फैमिली तो प्यार देती नहीं है, इतना ज़्यादा सपोर्ट करती नहीं है, उनके लिए क्या बोलोगे?
एक्चुअली प्यार की बात बोलूँ तो <laughs> मेरा भी सेम था, लेकिन माई मम्मा जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, अभी भी अभी भी अगेंस्ट है मेरे, बहुत है, लेकिन जो भी हूँ आज, जो भी बनी मम्मा की वजह से।
पर आपने तो कह दिया है कि मदर मदर सपोर्टिव है, पर अभी आप बोल रहे हो अगेंस्ट।
मम्मा ही है। इन स्टार्टिंग वो भी अगेंस्ट थे, लेकिन जब उन्होंने मेरा बाकियों से सुना, बाकियों ने बताया कि ये है, मतलब सिस्टम सारा बताया कि लड़की टैलेंटेड है, आपको इसको चांस देना चाहिए, तो फिर जाके स्टार्टिंग मम्मा भी अगेंस्ट थी, फिर बाद में जब उन्होंने देखा कि भाई नहीं है, सब ठीक है, तो फिर उसके बाद वो जाके मान गए थे।
अच्छा। अच्छा।
और इन शूट्स में भी स्टार्टिंग मम्मा साथ में होती थी, तो अब मम्मा को पता है कि नहीं बस ऑल ओके है, तो उसकी वजह से, हाँ हाँ, तो बस उसकी वजह से अब मैं कहीं भी जा सकती हूँ।
आप विश्वास विश्वास बिल्कुल है। तो अगर कोई अभी ऐसा लड़की हो या लड़का जो अभी इस फील्ड में आने के लिए डर रहा है और उसको ऐसा लगता है कि ये फील्ड सही नहीं है, तो आपका क्या कहना है कि क्या उनके लिए ये फील्ड सही है, वो आ सकते हैं?
हम्म। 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 यार बिल्कुल सही है। सबसे बड़ी बात, इंसान खुद सही होना चाहिए, ठीक है? कोई आपको ज़बरदस्ती नहीं कर सकता जब तक आप खुद नहीं मानो, ठीक है? फील्ड अच्छी है, ये बहुत अच्छी है, पर गंदी भी है, तो खुद ठीक रहो बस, सबसे बड़ी बात यह है।
चलो, बहुत अच्छा लगा स्नो वाइट आज आपसे मिलके। आपने सुन ही लिया किस प्रकार से जो है इन्होंने मॉडलिंग फील्ड में अपने पाँव रखे थे और आज ये जो है स्ट्रगलिंग लाइफ पे हैं। इन्होंने काफ़ी सारे सॉन्ग्स भी किए हैं, पर उसके साथ साथ अभी इनको सीरियल्स में भी जो है ऑफ़र आ रहा है। और मैं भी यही कहूँगी कि ये इसी तरह ऊंचाइयों को छूते रहें और अपने जम्मू देश का नाम जो है वो रोशन करते रहें। और इसी के साथ साथ नए और टॉक शो के लिए बने रहें अर्ली पोस्ट के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।